Lord Krishna Naman my all sweet dear student, प्यारे विद्यार्थियों, now we discuss about nucleus, the brain of cell. आप यहाँ पर स्ट्रक्चर देख रहे हैं Nucleus की, और Nucleus में कुछ पोर दिखाई दे रहे हैं जिसे हम कहते हैं न्यूक्लियर पोर। आ, इसके चारों तरफ जो आपको लेयर दिखाई दे रही है वो कहीं ना कहीं बाई लेयर स्ट्रक्चर है। इसमें आउटर लेयर और इनर लेयर दोनों पाए जाते हैं। अब इसके अंदर जो एसिड भरा हुआ है उसे हम न्यूक्लिक एसिड कहते हैं, और इसमें डीएनए और आरएनए होता है। डीएनए से आरएनए बनता है, आरएनए से प्रोटीन बनता है। ये प्रोसेस आप डिटेल में पढ़ चुके हैं। डीएनए से आरएनए बनता है, आरएनए से प्रोटीन बनता है। प्रोटीन कहीं ना कहीं राइबोसोम के फॉर्म में बाहर निकलता है, और राइबोसोम में फॉर्म में बाहर निकल कर ये बाहर की तरफ चिपका हुआ आपको दिखाई दे रहा है, इसे हम राइबोसोम कहते हैं। तो वेसिकल्स को कवर करके ये राइबोसोम बनाता है। तो राइबोसोम का दूसरा नाम है the protein factory of cell, the protein factory of cell, ठीक है। और क्या क्या है, न्यूक्लियर पोर है, पेरी न्यूक्लियर स्पेस है इन दोनों के बीच में, हेट्रोक्रोमेटिन एरिया है, है ना, पेरी न्यूक्लियोलर क्रोमेटिन एरिया है, धागेनुमा संरचना होती हैं, इंट्रा न्यूक्लियर क्रोमेटिन एरिया है, न्यूक्लियर एनवलप है, इनर मेम्ब्रेन है, आउटर मेम्ब्रेन है, न्यूक्लियोलस। सेल के सेंटर में एक मतलब न्यूक्लियोलस पाए जाते हैं। कभी-कभी इनकी संख्या एक या एक से अधिक देखने को मिलती है। Nucleolus means the zone of RNA, the zone of RNA मतलब आरएनए के क्षेत्र को Nucleus कहते हैं। आपको पता है डीएनए से आरएनए बनता है तो आरएनए अपना एक क्षेत्र बना लेता है। क्या बना लेता है? क्षेत्र। क्षेत्र माने एरिया, और उस एरिया को हम कहते हैं Nucleus, हिंदी में कहते हैं केंद्रिका। क्या कहते हैं? केंद्रिका, यानी केंद्रक के अंदर केंद्रिका बनता है। इसके बाहर की तरफ जो प्लेटें होती हैं उन्हें हम एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, हिंदी में कहते हैं अंतः प्रद्रव्यी जालिका, अंतः प्रद्रव्यी जालिका। और ये दो तरह की हमने पढ़ी हैं, R E R and S E R. R E R means rough endoplasmic reticulum और एस ई आर मतलब smooth endoplasmic reticulum. Nucleus is the most important cell organs which direct and control all its cellular activity. It is called headquarter of cell. Headquarter of cell, brain of cell, इसके बहुत सारे नाम हैं। It was discovered by Robert Brown in 1831. Robert Brown ने 1831 में इसे डिस्कवर किया था। In eukaryotic a well defined nucleus is present while a prokaryotic a well defined nucleus is absent. Eukaryotic cells में वेल डिफाइंड Nucleus पाया जाता है, जबकि प्रोकैरियोटिक सेल्स में वेल डिफाइंड Nucleus नहीं पाया जाता है। प्रोकैरियोटिक में जो डीएनए होता है वो सर्कुलर डीएनए होता है। सर्कुलर डीएनए बहुत ज़्यादा एक्टिव होता है, इसके बारे में हमने पहले आपको बताया है, और बहुत ज़्यादा हाईली एक्टिव होता है। Prokaryotics contain a primitive nucleus. Prokaryotic के अंदर एक प्रिमिटिव ओल्ड या फॉल्स Nucleus पाया जाता है, इसी के आधार पर तो इसका नाम प्रोकैरियोटिक है। प्रो मीन्स प्रिमिटिव माने old, means absent of nucleus, यानी कि ऐसा सेल जिसके अंदर Nucleus ना हो, ठीक है। It has double layering covering called as nuclear membrane.
न्यूक्लियर, Nucleus के चारों तरफ डबल लेयर मेम्ब्रेन होती है जिसे न्यूक्लियर मेम्ब्रेन कहते हैं। Nuclear membrane has pores which regulate the movement of material in and out of the cell. Beside nuclear membrane, nucleus also contain nucleus and chromatin material and uh, the substance filled inside the nucleus is a nucleolus. ठीक है, तो आप ये जानते हैं कि न्यूक्लियर मेम्ब्रेन के अंदर क्या-क्या होता है। न्यूक्लिक, Nucleus, न्यूक्लियस होता है, क्रोमेटिन मटेरियल होता है, substance filled inside the nucleus और न्यूक्लियस होता है। ठीक है, फंक्शन ऑफ Nucleus की बात करें तो it control all the metabolic activity of the cell and regulate the cell cycle. यह पूरी की पूरी सेल की मेटाबॉलिक को कंट्रोल करता है, सेल साइकिल को कंट्रोल करता है, रेगुलेट करता है। It help in transmission of hereditary character from parent to offspring. यह, अ, हेरिडिटी करेक्टर में भी एक पार्टिसिपेशन करता है, एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन में जाने में यह बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। पेरेंट से ऑफस्प्रिंग के अंदर जो भी करेक्टर पहुँचे, पहुँचते हैं, इसी के अंदर जो पाया जाता है डीएनए, उसकी हेल्प से होता है, क्योंकि डीएनए एक हेरिडिटी मटेरियल है, डीएनए एक हेरिडिटी मटेरियल है। Okay student.